Friends, welcome back to my channel. मैं रेणुका स्वागत करती हूँ मेरे चैनल पर। आज हम बनाएंगे egglessस्ट्रॉबेरीकेक। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने स्पॉन्ज को बना लिया है और आज हम हाफ के जी का केक बनाएंगे स्ट्रॉबेरी फ्लेवर में। तो पूरा प्रोसेस बाय प्रोसेस बताऊंगी। और ये जो स्पॉन्ज है फ्रेंड्स ये मैंने गोदरेज के प्रीमिक्स से बनाया है। इस प्रीमिक्स में आपको ओनली पानी डालना है, पानी की कोई क्वांटिटी नहीं होती फ्रेंड्स। और पानी और यहाँ हम मैंने डाला है इसेंस, तो इसमें मैंने कलर भी ऐड नहीं किया फ्रेंड्स क्योंकि ये स्ट्रॉबेरी फ्लेवर में हम बनाने वाले हैं। तो फ्रेंड्स अब मैंने इसे गैस के ऊपर ही बेक किया है, इसेंस डाला है, पानी डाला है बस, और कुछ भी नहीं ऐड किया है और गैस के ऊपर ही बेक किया है। तो फ्रेंड्स इसकी रेसिपी स्पेशल में स्पंज की देखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगी, आप जाके ज़रूर देखिएगा। तो अब हम यहाँ बनाने के लिए स्टार्ट करते हैं। तो ये स्पंज मैंने अच्छे तरीके से बनाया, सिक्स इंच के टीन में मैंने बनाया है। तो फ्रेंड्स मैं क्या करूँगी, अभी यहाँ तीन लेयर्स में हमें इसे कट करना है क्योंकि हाफ के जी का जो केक होता है वो तीन लेयर्स में ही कट किया जाता है। तो यहाँ मैं तीन लेयर्स में यहाँ कट कर लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स ऊपर की जो लेयर है तो वो इस तरीके से कट कर लेनी है। तो फ्रेंड्स वन के जी का केक होता है ना, तो उसमें आप क्या कर सकते हैं, पहले कट लगा सकते हो और बाद में आप धागे से कट कर सकते हो। इससे क्या होता है, स्पॉन्ज अच्छे से कट होता है। बट हाफ के जी केक में इसकी धागे की ज़रूरत नहीं पड़ती क्योंकि चाकू से ही सही से कट हो जाता है। तो इस तरीके से मैंने तीनों लेयर्स में अच्छी तरीके से कट करूंगी और बाद में हम इसकी आइसिंग करेंगे। स्ट्रॉबेरी केक हर किसी को पसंद होता है फ्रेंड्स खाने के लिए। तो फ्रेंड्स आप मेरे चैनल पर जुड़े हैं या नए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और आपकी राय कमेंट में ज़रूर बताइएगा मुझे। तो ये देखिए मैंने स्पॉन्ज को कट कर दिया है और ये देखिए मैंने ऊपर वाली लेयर कट कर दी है और ये जो सेकंड वाली लेयर है वो भी कट कर दी कर दी है और ये थर्ड वाली लेयर है। अब हम इसकी आइसिंग करेंगे फ्रेंड्स। लिया यहाँ सिक्स इंच का केक का बेस। तो फ्रेंड्स यहाँ ये सिक्स इंच का ही बेस होता है, सिक्स इंच के मोल्ड में ही हमें इसे केक स्पंज को बेक किया है। तो फ्रेंड्स अभी जो नीचे वाला केक स्पंज है उसे हम इस तरीके से रखते हैं, बट पहले उससे क्रीम लगाना है फ्रेंड्स। इससे क्या होता है हमारा जो केक है ना वो हिलेगा नहीं। तो इस तरीके से पहले क्रीम लगा लेना है और बाद में इस तरीके से स्पॉन्ज को रख देना है। और अब मैं क्या करूँगी, मैंने यहाँ लिया है शुगर और पानी। शुगर और पानी को अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये देखिए मैंने शुगर और पानी डाला है और कुछ भी नहीं इसमें ऐड किया। और फ्रेंड्स आपको केक के रिलेटेड कुछ भी डाउट आता है तो कमेंट ज़रूर करिएगा। और ये जो हाफ के जी केक के लिए मैंने जो प्रीमिक्स लिया है ना, ये टू फोर्टी एम एल के कप से मैंने एक कप भर के लिया है फ्रेंड्स, और बस उतना ही लिया है। और वन के जी के लिए टू कप लेना है टू फोर्टी एम एल के कप से।
तो इस तरीके से मेरी वीडियोस में है ना आपको पूरा डिटेल मिलेगा और सीखने के लिए मिलेगा और मेरा ज़्यादा हैवी डिज़ाइन नहीं रहता फ्रेंड, ज़्यादा सिंपल ही होता है, बट आप घर बैठे सीखे इस तरीके से मैं डिज़ाइंस दिखाती रहती हूँ। और आपको कुछ भी डाउट है तो ज़रूर बेझिझक कमेंट करिएगा। और अब मैंने शुगर सिरप जो है वो इस तरीके से सोक करना है, अच्छे तरीके से सोक करना है फ्रेंड्स। आइस केक में क्या होता है, आइस केक में ना जब हम केक खाते हैं एकदम घुल जाना चाहिए मुंह में डालने से। इस तरीके से ना हमें इसे शुगर सिप कर लेना है। और जा शुगर सिप नहीं करेंगे तो बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाता है केक, और शुगर सिप डालने से बहुत ही यमी लगता है फ्रेंड्स केक। तो इस तरीके से मैंने शुगर सिरप का अच्छे से शुगर सिप कर दिया है। अब मैं यहाँ डालूंगी व्हिप क्रीम। तो यहाँ मैं डाल रही हूँ व्हिप क्रीम, और व्हिप क्रीम की भी रेसिपी चैनल पे अपलोड है फ्रेंड्स, स्पेशली आप ज़रूर देखिएगा। और इस तरीके से क्रीम डाल के अच्छे से इक्वली स्प्रेड कर लेना है कुछ इस तरीके से। और ये स्ट्रॉबेरी फ्लेवर का बना रहे हैं तो यहाँ हम स्ट्रॉबेरी का क्रश जो है वो ऐड करेंगे। ये देखिए स्ट्रॉबेरी का क्रश है, ये हाफ के जी का और वन के जी का आता है, जैसे भी आपको चाहिए वैसे ले सकते हो। केक के जो सारे सामान से वो थोड़ा थोड़ा करके आपको लेना चाहिए। आप बनाना चाहते हैं या सीखना चाहते हैं, ये घर बैठे ओनली घर के लिए बनाना चाहते हैं तो भी आपको सीखना चाहिए फ्रेंड्स। थोड़ा थोड़ा सामान लेके आकर एक ही बार में बहुत ज़्यादा खर्चा हो जाता है, तो आप थोड़ा थोड़ा लेकर बना सकते हो। तो यहाँ मैंने स्ट्रॉबेरी का क्रश लिया है और इस तरीके से डालेंगे। तो यहाँ एक दो चम्मच ही ऐड करना है, तो मैं कोई चम्मच का यूज़ नहीं कर रही हूँ, डायरेक्टली डाल रही हूँ। और यहाँ इसको अच्छे से स्प्रेड करना है स्ट्रॉबेरी क्रश को, बहुत ही यमी लगता है फ्रेंड्स ये खाने में और मुझे भी बहुत ज़्यादा पसंद है। और आज मेरी फ्रेंड जा रही है कल, तो उनके लिए ये केक बन रहा है। और इस तरीके से करना है शुगर सिरप। और सेकेंड लेयर को मैंने रख दिया है और करना है यहाँ शुगर सिरप इसको भी अच्छी तरीके से। और आप ड्राई भी केक रख सकते हो, बट शुगर सिरप करने से बहुत ही सॉफ्ट और मुलायम मुंह में डालने से घुल जाएगा, इतना टेस्टी बनता है केक। और मैंने अच्छे से शुगर सिरप कर दिया है। और अब हम यहाँ और क्रीम डालेंगे और अच्छे से इसे स्प्रेड करेंगे। तो फ्रेंड्स केक के रिलेटेड आपको कुछ भी डाउट हो तो कमेंट ज़रूर करिएगा। और मेरी केक की, मेरी केक्स आपको कैसी लगती है ज़रूर बताना फ्रेंड्स, आपकी राय हमारे लिए बहुत मायने रखती है। तो इस तरीके से मैंने स्प्रेड किया है। और अब हम यहाँ डाल रहे हैं क्रश, तो मैं यहाँ डाल रही हूँ क्रश और इसे भी करना है अच्छे से स्प्रेड। देखिए कुछ इस तरीके से अच्छे से स्प्रेड कर लेना है।
और अब हम इस पे चोको चिप्स, आपको जो भी चाहिए टूटी फूटी वो भी ऐड कर सकते हो फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स अब मैंने टूटी और चोको चिप्स लिया है और इस तरीके से इसमें भर भर के डालेंगे। बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स, आप ज़रूर ऐड करिएगा, है तो नहीं तो स्किप कर सकते हो। जो थर्ड लेयर है वो मैंने इस तरीके से रख दी है और इस तरीके से अच्छे से शुगर सिप कर देना है। कभी कभी मैं भी पहले सीखती थी ना तो तब मुझे भी ऐसा लगता था कि स्पॉन्ज टूट गया है ना तो केक नहीं बनेगा, दूसरा बनाना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स वैसे कुछ नहीं है, आप बना सकते हो ऐसे ही। जब केक स्पंज टूटता है ना तभी इस तरीके से रख के बना सकते हो, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब हमारा केक सेट हो जाता है तो वो एकदम पीसेस में कट होने के लिए स्टार्ट हो जाता है, तो उसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो इस तरीके से मैंने अच्छे से शुगर सिरप कर दिया है, अच्छे से शुगर सिरप कर दिया है। अब हम यहाँ इसकी पूरी तरीके से क्रम कोटिंग करेंगे, बाद में इसकी फिनिशिंग करेंगे। तो ऊपर से मैंने थोड़ी सी क्रीम डाली है और अब हम यहाँ है ना इस तरीके से आगे पीछे करते हुए क्रम कोटिंग करनी है। देखिए फ्रेंड्स, केक में क्रम कोटिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्रम कोटिंग के बाद ही आपको आइसिंग करनी है। उससे क्या होता है, क्रम कोटिंग करने के बाद आइसिंग करेंगे तो फिनिशिंग अच्छी तरीके से आती है। मैं नेक्स्ट स्टेप्स बाय स्टेप्स आपको बताऊंगी कि फिनिशिंग कैसे करनी है क्रम कोटिंग करके। क्रम जो है वो क्रीम में मिक्स मिक्स हो जाते हैं ना, तब वो अच्छे से नहीं फिनिशिंग नहीं आ पाती है। तो उसके लिए आप ये मैं टिप्स सारे बता रही हूँ। तो यहाँ है ना आगे पीछे करते हुए क्रम कोटिंग कर लेना है। जो क्रम्स है ना वो सारे अच्छे से आपको छुपा लेने हैं कुछ इस तरीके से। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से पूरा क्रम कोटिंग करना है केक की इस तरीके से। तो पूरा आगे पीछे करना है पहले और बाद में एक ही साथ आपको इस तरीके से घुमा लेना है, ठीक है। तो ऊपर हम क्या करेंगे, ऊपर के साइड में जो है क्रीम निकाल लेंगे और ये देखिए इस तरीके से खींचना है अंदर की तरफ इस तरीके से। और ये देखिए हमारी केक की जो क्रम कोटिंग है ना वो अच्छी तरीके से हो गई है। क्रम कोटिंग करने के बाद ही आइसिंग करनी है फ्रेंड्स। डायरेक्टली आप आइसिंग करेंगे, जो केक का क्रम है और क्रीम है सब कुछ मिक्स हो जाता है, फिर अच्छे से फिनिशिंग नहीं आएगी। तो इस तरीके से आपको पूरा ध्यान रखते हुए क्रम कोटिंग करनी है। अब मैंने पहले क्रम कोटिंग करी है, अब हम यहाँ इसकी फाइनल आइसिंग करेंगे। एक लेयर होता है वो क्रम कोटिंग का और दूसरी लेयर जो होती है वो फिनिशिंग का। तो आप लंबा हो रहा है थोड़ा वीडियो फ्रेंड्स, बट आपको इसमें सीखने के लिए बहुत ज़्यादा मिलेगा। तो फ्रेंड्स इस तरीके से जो साइड वाली क्रीम है वो निकाल देते हैं। तो फ्रेंड्स मेरी वीडियो आपको थोड़ी भी यूजफुल लगती हो तो एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना। फ्रेंड्स ये देखिए क्रीम है और अच्छी तरीके से बन गई है। और फ्रेंड्स इसकी रेसिपी मेरे चैनल पे अपलोड है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप जरूर देखिएगा। रेडीमेड क्रीम है, जैसे हम रेडीमेड प्रीमिक्स से स्पॉन्ज बनाते हैं ना, वैसे ही रेडीमेड क्रीम भी है।
तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा और मतलब वीडियो देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा, पूरी तरीके से आ जाएगा। तो अब हम यहाँ थोड़ी थोड़ी क्रीम लेंगे और केक की फाइनल फिनिशिंग करेंगे। तो पहले मैंने क्रम कोटिंग कर ली है, आप फाइनल फिनिशिंग करेंगे। क्रम कोटिंग जो होती है उसको जो केक के स्पॉन्ज है वो अच्छे से क्रीम के साथ छुपा लेना है केक को, जैसे मैंने इस केक में किया है, देखिए इस तरीके से। अब हम क्या करेंगे, इसकी फाइनल आइसिंग करेंगे। पहले क्रम कोटिंग करनी है, बाद बाद में आइसिंग करनी है। तो मैं ये जो टिप्स बता रही हूँ ना फ्रेंड्स, ये बिगनर्स के लिए बता रही हूँ, जो नए नए होते हैं उनके उनको कुछ भी नहीं पता होता है और फिनिशिंग अच्छे से नहीं आती है, तो उसकी जो गलती है वो मैं आपको बता रही हूँ, क्योंकि आप आगे से अच्छे करें। ओके, तो यहाँ मैंने थोड़ी क्रीम ली है और यहाँ देखिए इस तरीके से आपको थोड़ी थोड़ी जगह कवर करते जाना है, एक ही जगह में नहीं डालना फ्रेंड्स, थोड़ी थोड़ी जगह को कवर करता जा कवर करते जाना है, सॉरी फ्रेंड्स। तो इस तरीके से थोड़ी थोड़ी क्रीम को कवर करते जाना है, एक ही साथ एक ही बहुत सारा क्रीम लेके स्प्रेड नहीं करना है, थोड़ी थोड़ी क्रीम से ही आपको स्प्रेड करना है। आगे पीछे को पैचुला को घुमाना है आगे पीछे करते हुए और इस तरीके से स्प्रेड करके एक ही साथ फिर से लास्ट में घुमाना है। ये देखिए हो गई फिनिशिंग साइड की, और आपके जो क्रम्स भी हैं वो भी नहीं दिख रहे हैं। तो फ्रेंड्स अब हम क्या करेंगे, थोड़ी सी और क्रीम लेंगे और ऊपर के साइड में इतने ही क्रीम में फिनिशिंग कर रही हूँ, देख सकते हो। यहाँ थोड़ी क्रीम लेके आगे पीछे करते हुए इस तरीके से आपको केक की फिनिशिंग करनी है। ये देखिए इस तरीके से मैंने कर दिया, बस हो गया। ये देखिए, और जो एक्स्ट्रा वाली जो क्रीम है ना वो निकालनी है फ्रेंड्स। ये देखिए ऊपर के साइड में जो क्रीम आ रही है ना वो अंदर की तरफ खींचना है इस तरीके से। अब मैं इसका जो डिज़ाइन है मैं सोच रही हूँ क्या बनाऊँ, बट मैं कुछ यूनिक सा ही बनाऊंगी। और इस तरीके से मैंने इसकी फिनिशिंग कर दी है, देखिए। और आपकी आपको इससे भी अच्छे से फिनिशिंग नहीं हो रही है ना, तो जो स्पैचुला आता है जिसे ओ एच पी सीट बोलते हैं फ्रेंड्स इसे, तो इसका भी यूज़ करके ना आप केक को अच्छे से डेकोरेट कर सकते हो कुछ इस तरीके से। ये देखिए कितना बहुत ही क्लीनली इससे है ना अच्छे से फिनिशिंग आती है फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा क्लीन आती है। जिसको भी फिनिशिंग नहीं आती ना तो वो भी इससे कर लेगा बहुत ही इजीली। ये देखिए एकदम परफेक्ट फिनिशिंग बन गई है हमारी। तो फ्रेंड्स स्क्रैपर लिया है और स्क्रैपर से इस तरीके से स्क्रैप करना है साइड से, तो एकदम बेकरी स्टाइल लगता है केक, देखिए फ्रेंड्स। और बहुत ही फिनिशिंग बहुत ही एकदम परफेक्ट बनती है इससे। ये देखिए इस तरीके से फिनिशिंग कर ली है। अब हम यहाँ क्या करेंगे, दो कलर में हम इस फ्लावर को बनाएंगे, वो भी मैं यहाँ आज यूज़ कर रही हूँ स्प्रिंग नोजल। तो स्प्रिंग नोजल से हम इसकी डेकोरेशन करेंगे और यहाँ पान के पेटल्स भी बनाऊंगी फ्रेंड्स में। तो कुछ यूनिक और नया करते हैं।
तो अब मैंने पैपिंग बैग में है ना रेड कलर लिया है, जेल फ़ूड कलर, और एक साइड में है ना इस तरीके से एक ही ड्रॉप डाल रही हूँ। देखिए एक ही ड्रॉप डाल के है ना इसे खींचना है। देखिए पाइपिंग बैग को इस तरीके से खींचना है। इससे ये बहुत ही ज़्यादा डार्क कलर बनेगा, मतलब डार्क कलर और फेंट कलर। और यहाँ मैंने लिया है येलो कलर, ये लिक्विड फ़ूड कलर है फ्रेंड्स। और यहाँ एक साइड में मतलब दो कलर हम बनाएंगे। ये देखिए इस तरीके से मैंने एक साइड में रेड बनाया है और एक साइड में येलो बनाया है। ये लिक्विड है तो ये थोड़ा सा नीचे आ जाता है फ्रेंड्स, और ये थोड़ा सा फेंट बनेगा। तो यहाँ है ना व्हिप क्रीम डाल लेते हैं इसमें। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने क्रीम भर ली है, एक साइड में रेड दिख रहा है और एक साइड में येलो। और स्प्रिंग नोजल लिया है, आज टू डी नोजल का यूज़ नहीं कर रही हूँ। और एक फ्लावर बना के मैं आपको दिखाती हूँ कुछ इस तरीके का इसका। ये देखिए दो कलर में अच्छे से नहीं दिख रहा है फ्रेंड्स, ये देखिए मैं नज़दीक से दिखा रही हूँ, मतलब थोड़ा थोड़ा पेंट और पिंक दिया है। और यहाँ देखिए इसके फ्लावर्स कितने सुंदर बनते हैं। और थोड़ा सा नज़दीक करके दिखा रही हूँ मैं आपको, ये देखिए इस तरीके से। और स्प्रिंग नोजल से डिज़ाइन बना रही हूँ कुछ अलग, मतलब टू डी नोजल बहुत ज़्यादा मैंने यूज़ कर लिया है ना। तो इस तरीके से मैंने फ्लावर्स बनाए हैं गोल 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 गोल। और एक साइड से हम आउटलाइन करेंगे फ्रेंड्स। हाँ, तो इस तरीके से मैंने यहाँ एक साइड से डेकोरेशन कर ली, मतलब एक साइड से पूरा फूल से भरा है और एक साइड से हम बनाएंगे चोटी। तो ये चोटी डिज़ाइन ये देखिए इस तरीके से, ये चोटी डिज़ाइन भी बहुत ही सुंदर लगती है फ्रेंड्स, ये देखिए। और एक साइड में रेड लगेगी ये। हम्म, तो एक साइड में रेड हो गई है, ये देखिए आपको अच्छे से नहीं दिख रहा है क्या फ्रेंड्स। और यहाँ है ना मैं बीच में ना एक एक फ्लावर्स इस तरीके से बना दूंगी। बहुत ही सुंदर लग रहा है हमारा केक। और ये देखिए इस तरीके से आउटलाइन करनी है और आउटलाइन भी हमारी दो कलर में दिख रही है, आप देख सकते हो। आउटलाइन भी दो कलर में दे सकती है, मतलब मैंने जो इफेक्ट दिया है ना तो इस तरीके से कलर का इफेक्ट दे के आप बना सकते हो फ्रेंड्स। बहुत ही ब्यूटीफुल सा केक। और ये डिज़ाइन जो है वो कलर के जो आइडियाज़ है वो आपको कोई नहीं बताएगा, मैं पूरा मेरे वीडियोस में डिटेल बताती हूँ फ्रेंड्स। तो इस तरीके से मैंने केक को डेकोरेट किया है। और अब मैं क्या करूँगी, यहाँ है ना अभी ये पूरा केक हो गया, मैं आपको दिखाती हूँ, आ जाइए आ जाइए, क्योंकि इसमें है ना अच्छे से आपको नहीं दिखाई दे रहा है, तो आपको मैं नज़दीक से दिखाती हूँ। चलिए फ्रेंड्स हमने इस तरीके से केक को बनाया है। और ये देखिए फ्रेंड्स एक साइड में फ्लावर्स बनाया मैंने स्प्रिंग नोजल से, और एक चोटी बनाई है और बीच में हमने मोदक छोटे छोटे बनाए और आउटलाइन की है। दो कलर में ये दिख रहा है। तो अब हम क्या करेंगे ना, यहाँ इस साइड में चेरीज लगाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स चेरी बिना केक क्या है ना, ये लुक बहुत ही ज़्यादा उठ के दिखता है जब हम चेरी लगाते हैं केक में।
और ये देखिए इस तरीके से लगाना है चेरीज़ को। और मुझे भी बहुत पसंद है चेरीज़। तो यहाँ मैंने थोड़ा सा गैप रख के चेरीज़ को लगाया है। तो अब मैंने लिया है थोड़ा सा न्यूट्रल जेल और न्यूट्रल जेल से है ना थोड़ा सा हम इसमें ना हार्ट के सिंबल जो है वो बना देते हैं कुछ इस तरीके से। और एक केक बहुत ज़्यादा उठ के दिखता है फ्रेंड्स। और ये देखिए, और ये न्यूट्रल जेल में पानी ऐड नहीं करना फ्रेंड्स। तो ये क्या होता है ना, बहुत ही अच्छे तरीके से इसकी जो डिज़ाइन है वो बनता है। ये बहुत ही सुंदर। तो ये आपको कैसा लग रहा है फ्रेंड्स केक ज़रूर बताना कमेंट में। सिल्वर के जो बाउल्स है ना वो डाल रही हूँ मैं यहाँ डेकोरेशन के लिए। ये देखिए इस तरीके से। और यहाँ भर भर के डालना है हमें और साइड से भी थोड़ा थोड़ा लगाएंगे। और यहाँ है ना एक एक थोड़ा सा न्यूट्रल जेल डाल रही हूँ मैं। तो फ्रेंड्स आप मैंने लिया सिल्वर का स्प्रे और थोड़ा सा स्प्रे कर देते हैं और केक हमारा बहुत ही लुकफुल दिखता है फ्रेंड्स। और मुझे है ना सिल्वर स्प्रे और गोल्डन स्प्रे बहुत ज़्यादा पसंद आता है क्योंकि ये हमारे केक को बहुत ही ज़्यादा लुकफुल बनाता है। फाइनल केक का लुक देख सकते हो कितना ब्यूटीफुल लग रहा है और मैंने कुछ नया बनाया है फ्रेंड्स। और आपको इसकी डिज़ाइनिंग और स्ट्रॉबेरी केक की रेसिपी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आज की केक की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो ना स्ट्रॉबेरी केक की तो ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब करना और कमेंट में आपकी राय ज़रूर बताना। और मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि आप करते नहीं हो। Thank you for watching everyone, bye bye, thank you.